नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पाजेब कहानी का सारांश। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली वीडियो। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं। पाजेब कहानी जो है वो एक बाल मनोविज्ञान पर आधारित कहानी है। इसके लेखक है जैनेंद्र कुमार। जैनेंद्र कुमार जी जो है वो एक मनोवैज्ञानिक कहानीकार हैं। पाजेब कहानी जैनेंद्र द्वारा लिखी गई कहानी है, जैसा कि आपको अभी बताया था। जैनेंद्र ने अनेक कहानियाँ लिखी हैं, जिनमें से वातायन, फांसी, एक रात, नीलम देश की राजकन्या, दो चिड़िया और पाजेब जैसी कहानियाँ अधिक प्रसिद्ध हैं। आज हम पाजेब कहानी का सारांश इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इस कहानी में एक छोटी बच्ची मुन्नी की पाजेब की बात की गई है। पाजेब का मतलब पायल से है। यह एक बाल मनोवैज्ञानिक कहानी है। यह आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई कहानी है। आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई कहानी मतलब आत्मकथा में क्या करते हैं कि जो लेखक होता है वह अपने बारे में बात कर रहा हो, इस तरह से कहानी लिखता है। तो इसमें भी जैसे लेखक अपने बारे में ही बात कर रहा हो ऐसे लिखी गई कहानी है। अपने आगे घटित घटना का वर्णन कर रहे हो ऐसे कहानी लिखी है। चलिए शुरू करते हैं कहानी को। मुन्नी ने जब अपने पड़ोस की सहेलियों को नई तरह की पाजेब पहने देखा तो वह भी नई पाजेब के लिए हट करने लगती है। यह बाल मनोवृत्ति होती है कि जब भी वह किसी दूसरे के पास कोई नई चीज़ देखते हैं तो वैसी ही चीज़ उन्हें भी चाहिए होती है और वो जिद करने लगते हैं उसी चीज़ के लिए। तब उसकी बुआ उसके हट से मान जाती है और कह देती है कि अगले इतवार उसके लिए पाजेब लाने की बात कहकर वह चली जाती है। वह कहती है कि मैं अगले इतवार तुम्हारे लिए पाजेब लेकर आऊँगी और यह बात मुन्नी समझ जाती है और वह शांत हो जाती है, अगले इतवार का इंतज़ार करती है। बुआ इतवार को पाजेब लेकर आती है, जिसे देखकर मुन्नी बहुत खुश होती है। नई पाजेब पहनकर मुन्नी घर आंगन बाहर भीतर घूमने फिरने लगी। वह सबको अपनी पाजेब दिखाती है। उसका भाई आशुतोष भी उसकी पाजेब देखकर बहुत खुश हुआ। बच्चों में हट रूठना ईर्ष्या की भावना भी होती है। उसका भाई वैसे तो उसकी पायल देखकर बहुत खुश होता है, पर क्योंकि वह भी बच्चा है उसके मन में भी एक बात आती है। और वह बात क्या है, चलिए आगे देखते हैं। आशुतोष मुन्नी की पायल देख बहुत खुश होता है, परंतु मौके पर उसे भी साइकिल याद आ जाती है। उसने साइकिल की इच्छा व्यक्त की। वह बोला, मुन्नी के लिए पाजेब बुआ लाई हो, मेरे लिए भी साइकिल ले आओ। उसे लगा कि बहन के लिए तो पाजेब आ गई लेकिन उसके लिए कुछ नहीं आया, तो वह यह उलाहना अपनी बुआ को दे देता है।
बुआ ने जन्मदिन पर साइकिल दिलाने का वायदा किया और वह मान गया। बड़ा ही भोला बच्चा है। जब बुआ ने कहा कि मैं तुम्हारे जन्मदिन पर तुम्हें साइकिल दिलवा दूंगी तो वह यह बात समझ जाता है और शांत हो जाता है। बच्चों का जो मन होता है वो बहुत भोला होता है, उनका उत्साह भी जल्दी खत्म हो जाता है। मुन्नी ने भी थोड़ी देर बाद पाजेब उतार कर रख दी क्योंकि उसका उत्साह भी शांत हो जाता है। मुन्नी की माँ ने पाजेब संभाल कर रख दी। फिर जब पाजेब निकाली गई तो एक पाजेब गायब थी। वहाँ एक ही पाजेब थी। जहाँ मुन्नी की माँ ने पाजेब रखी वहाँ पर सिर्फ एक ही पाजेब थी और एक पायल पाजेब जो थी वो गायब हो चुकी थी। पाजेब को ढूंढा गया। पाजेब न मिलने पर नौकर बंसी पर शक हुआ। बंसी जो था वो उनका नौकर था। सबसे पहला शक उस पर जाना जाहिर था। माता पिता बंसी से पूछताछ करते हैं। उसके मना करने पर आशुतोष पर शक किया जाता है कि कहीं साइकिल के लिए तो आशुतोष ने पाजेब ने चुरा ली हो। माता पिता का पूरा शक अब आशुतोष पर था। उन्होंने सभी तरीकों से आशुतोष से सच उगलवाने की कोशिश की। अब माता पिता बिना किसी बात के बस बेचारे की एक छोटी सी साइकिल की इच्छा के कारण उस पर शक करने लगते हैं। आशुतोष डर के मारे कभी कुछ जवाब देता तो कभी कुछ जवाब देता। ये तो सभी के साथ होता है। बच्चों को जब लगता है कि माता पिता मार सकते हैं, पिटाई करेंगे, डांटेंगे, तो बच्चे डर के मारे कभी कोई जवाब देते हैं तो कभी कोई जवाब देते हैं। माता पिता ने जब सच जानने के लिए पड़ोसी बालक छुन्नू का नाम लिया। कई बार माता पिता क्या करते हैं, बच्चों से सच उगलवाने के लिए उसके यार दोस्तों के नाम ले लेते हैं। तो यहाँ पर भी उसके जो पिता हैं वो छुन्नू का नाम ले लेते हैं कि कहीं छुन्नू के पास तो पायल नहीं है। तो अपना पीछा छुड़ाने के लिए आशुतोष ने समर्थन में सिर हिला देता है, वह हाँ भर देता है। उसने जब छुन्नू का नाम सुना तो वह खुश हो गया। क्यों खुश हुआ? उसे लगा कि इसका नाम लेने से जान बच जाएगी। फिर आशुतोष से कहा गया कि जाओ, जाकर छुन्नू से पाजेब लेकर आओ। अब आशुतोष फिर से फंस गया क्योंकि आशुतोष ने तो पायल चुराई नहीं थी। उसने तो छुन्नू का नाम क्योंकि पिता ने कहा था अपनी जान बचाने के लिए ले दिया था। आशुतोष ने कहा उसके पास नहीं हुई तो वह देगा कहाँ से। अब क्योंकि आशुतोष ने तो पायल चुराई ही नहीं थी, वह तो जान बचाने के लिए जो मन में आ रहा था बोल दे रहा था। आशुतोष को पतंग का भी शौक था। फिर माता पिता को शक हुआ कि कहीं पतंग वाले को तो पायल उसने नहीं दे दी। उसी दिन आशुतोष एक नया पतंग और डोरा लेकर आया था। आशुतोष ने पतंग वाले के पास जाने से मना कर दिया। अब क्योंकि आशुतोष ने ना तो पायल चुराई थी और ना ही उसने पायल पतंग वाले को दी थी, अब वह उसके पास जाने से मना कर देता है।
तो इससे माता पिता का शक और गहरा हो जाता है। उन्हें लगता है कि यह पायल देकर आया और जानबूझकर उनके पास नहीं जा रहा। उल्टे पुल्टे प्रश्न पूछकर सत्य उगलवाने की कोशिश की गई। उल्टे सीधे उन्हें लगा कि प्रश्नों की झड़ लगा देते हैं, एक के बाद उल्टे पुल्टे प्रश्न पूछेंगे, बच्चे गलती से सही जवाब दे देंगे और हाँ भर लेंगे, परंतु ऐसा नहीं हुआ। छुन्नू की माँ ने छुन्नू को की भी खूब पिटाई की। अंत में आशुतोष को जब ज़बरदस्ती पतंग वाले के पास ले जाने लगे, जब आशुतोष को ज़बरदस्ती ले जाया जा रहा था तो उसी समय उसकी जो बुआ थी वो आ जाती है किसी काम से, और बुआ जो है वो अपनी बास्केट की जेब से पाजेब निकाल कर कहती है कि अरे आशुतोष के माता पिता, एक पाजेब तो मेरे पास ही रह गई थी। देखिए कहाँ आशुतोष पर, कहाँ छुन्नू पर शक किया जा रहा था, पतंग वाले के पास पतंग पाजेब होने की बात की जा रही थी, लेकिन पायल निकली कहाँ से? बुआ के पास से, जो किसी ने भी नहीं सोचा था। अब माता पिता बहुत हैरान हो गए। उन्हें अपनी गलती का एहसास होता है, उन्हें पछतावा होता है कि उन्होंने अपने बच्चे को इतना सब कुछ कहा, डांटा, मारा पीटा, उसे तंग किया। उन्हें लगा हमें बिना जाने ऐसा नहीं करना चाहिए था। जब तक कोई सबूत ना हो, जब तक कोई तर्क ना हो, तब तक हमें बच्चों पर शक नहीं करना चाहिए था, उनके साथ मारपीट नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि क्या पता ज़िंदगी के हर वक्त पे हम ही सही हों, ऐसा ज़रूरी नहीं। क्या कभी बच्चे को भी तो समझना चाहिए, बच्चों के मन को भी समझना ज़रूरी होता है, उनके सच को सुनना भी ज़रूरी होता है। ये थी कहानी का सारांश। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।